Hello friends, welcome to Trendline Stocks. तो JUBILANT FOODWORKS लिमिटेड में आज एक अनाउंसमेंट आया कंपनी की तरफ से कि आने वाली दो तारीख को यानी कि सेकेंड ऑफ फेब को कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स भी कंपनी पोस्ट करेगी और साथ ही में कंपनी एक SPLIT के ऊपर विचार कर सकती है, यानी कि अभी की जो फेस वैल्यू है टेन रुपीस की, इसको SPLIT करने का विचार कंपनी कर रही है। अगर हम लोग देखें इसके स्टॉक प्राइस के अंदर क्या कुछ हुआ है प्रीवियस कुछ दिनों में, तो आपको ये चीज समझ में आ जाएगी कि, अ, यहां पर टिकट साइज जो है वो काफी ज्यादा बड़ा हो चुका है। पैंतालीस सौ नब्बे ऑलमोस्ट फिफ्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज का यहां पर ऑल टाइम हाई है अट्ठारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस का। और इसको देखिए कम करने के लिए ही SPLIT लेके आ रही है कंपनी। इनफैक्ट ये बेसिकली अभी कंफर्म नहीं है SPLIT की, केवल एक बात की है कि ये एक प्रपोजल रखने जा रहे हैं। अब उसका अप्रूवल होता है या नहीं वो हमें सेकेंड ऑफ फरवरी को ही पता चलेगा, आने वाले महीने के पहले हफ्ते के अंदर। तो देखिए जाहिर सी बात है कि JUBILANT FOODWORKS को चुनने का केवल एक यही कारण है कि आज इसके अंदर एक अनाउंसमेंट आया है, लेकिन अगर इसके चार्ट्स के ऊपर आप निगाह डालेंगे तो आपको ये चीज पता चलेगी कि बहुत अच्छा रिवर्सल इस स्टॉक ने दिखा दिया है। एक बॉटम जो बनाया था अभी रिसेंट में, वहां से काफी अच्छी तेजी से स्टॉक ने दिखा दी है एंड अभी अपने ऑल टाइम हाई से लगभग पंद्रह परसेंट डिस्काउंट पर यह स्टॉक मिल रहा है। तो अगर यहां पर आपको एक वैल्यू ट्रेड देखनी है इस सेगमेंट में बेसिकली, तो जो क्यूएसआर का सेगमेंट है, तो बहुत सारे सवाल जोमैटो पर आते हैं, बहुत सारे सवाल और, अ, वेस्ट लाइफ डेवलपमेंट पर आते हैं, लेकिन मुझे ये लगता है कि JUBILANT FOODWORKS इन दोनों ही स्टॉक से कई गुना ज्यादा अच्छा स्टॉक है। रीजन बीइंग कि इनके वॉल्यूम्स जो हैं हर क्वार्टर में बढ़ रहे हैं। आने वाली दो तारीख को जो रिजल्ट्स हैं उसमें SPLIT तो चलिए एक अनाउंसमेंट हो गया, बट मैं पूरी तरीके से श्योर हूं कि यहां पर इनके जो रिजल्ट्स आएंगे वो पिछले बार के फिगर से काफी अच्छे रहने वाले हैं एंड इसीलिए ये रिजल्ट के दम पर भी आपको बहुत अच्छी तरीके से आगे की ट्रैजेक्टरी में जाता हुआ दिखाई दे सकता है। एंड अगर उससे ठीक पंद्रह दिन पहले आपको ये स्टॉक पंद्रह परसेंट के डिस्काउंट पर मिल रहा है तो मुझे नहीं लगता कि ऐसे स्टॉक के अंदर आपको मौका छोड़ना चाहिए। बस जानना यह है कि कहां पर स्टॉप लॉस लगाएं और कहां तक के TARGET एक्सपेक्ट करें, तो पिक्चर क्लियर नजर आती है कि आने वाले टाइम में किस तरीके के मूव्स आ सकते हैं। आज की तारीख में अगर आप देखें पैंतीस परसेंट के आसपास की डिलीवरी परसेंटेज आ रही है एंड इस न्यूज के बेसिस पर यह ड्राइव होता हुआ नजर आया, लेकिन ड्यूरिंग इंट्राडे यहां पर इसने जो अपने प्राइस गेन करे थे वहां पर प्रॉफिट बुकिंग भी होती हुई दिखाई दी है। देखिए कारण तो यह भी है कि जब इंट्राडे में इतना अच्छा राइज आया है किसी न्यूज के बेसिस पर और आने वाले दोनों दिन हमारे पास में हॉलीडे हैं, तो डेफिनेटली इंट्राडे ट्रेडर्स अपने प्रॉफिट को बुक करके निकलना पसंद करते हैं। लेकिन अगर आप देखेंगे कि अच्छे खासे कंसोलिडेशन के बाद में इस स्टॉक ने अप्रोक्सीमेटली आप कह सकते हैं 200 डेमा के नीचे बेस बना के वापस से एक रिवर्सल दिखाया है। और ये रिवर्सल काफी ज्यादा सस्टेनेबल इसलिए लग रहा है क्योंकि इसने अपने तीनों ही एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस जो है, तीनों की मूविंग एवरेजेस जो है उसको क्रॉस करके ऊपर के ट्रैजेक्टरी में एक जगह बना ली है। एंड इनफैक्ट पूरे एक हफ्ते से ज्यादा हो गया है ये यहीं पर ही ट्रैवल करता हुआ नजर आ रहा है लगातार ऊपर के लेवल्स पर। और देखिए रिसेंट में इसके अंदर एक जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस ये क्रॉस कर लेता है तो जाहिर सी बात है कि आने वाले टाइम में ये स्टॉक और भी अच्छा परफॉर्म करता हुआ नजर आ जाएगा। रेजिस्टेंस की बात करें तो ऑलमोस्ट 4050 रुपीस के आसपास आता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि 4050 के लेवल ये क्रॉस कर लेता है तो डेफिनेटली फिर ये अपने ऑल टाइम हाई यहां पर जाने की पूरी पूरी कोशिश करेगा जो तकरीबन फिफ्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज के आसपास है। To be very precise forty five hundred and ninety rupees के इसके ऑल टाइम हाई है। तो इस स्टॉक में ये जो खबर है जो आज SPLIT किया है ये डेफिनेटली अगले हफ्ते भी यहाँ पर एक जोश भरती हुई दिखाई दे सकती है। इसी की वजह से यहाँ पर वॉल्यूम्स भी आपके आज ज्यादा देखने को मिले हैं intraday as well as delivery percentage के हिसाब से। तो यहाँ पर इस स्टॉक के अंदर आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। अगर स्टॉप लॉस की बात करें तो देखिए बहुत बड़ा स्टॉप लॉस देने की जरूरत नहीं है। मैं समझता हूं एक छोटा सा स्टॉप लॉस यहां पर हमें लगाना चाहिए जो तकरीबन थर्टी एट हंड्रेड रुपीज के आसपास का होगा। तो थर्टी एट हंड्रेड रुपीज पर स्टॉप लॉस लगाएं, यानी कि यहां पर स्टॉप लॉस लगाएं। करंट मार्केट प्राइस जो तकरीबन आप कह सकते हैं, देखिए कहां पर है, इसको हम लोग यहां से लेने की कोशिश करते हैं। आ, हमारे पास जो लास्ट रेट प्राइस है थ्री नाइन थ्री वन का, यानी कि three thousand nine hundred and thirty one rupees के करंट मार्केट प्राइस से आप इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। और आने वाले टाइम में ये STOCK SPLIT का तो फायदा आपको देगा ही देगा, लेकिन अगर इस स्टॉक के अंदर आप थोड़ा सा लंबा टाइम अज्यूम करते हैं कि आपके पास में टाइम है एंड अप्रॉक्सीमेटली आप यहां पर एक साल यहां पर दे सकते हैं एज ए ट्रेडर ही समझ लीजिए, तो ये स्टॉक और बड़े लेवल्स पर जाता हुआ दिखाई देगा। देखिए अगर SPLIT होता है वन इस टू फाइव के रेशो में तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर आपकी जो प्रीमियम वैल्यू है वो भी डिवाइड बाय फाइव हो जाएगी, लेकिन उसके बाद भी आपको काफी अच्छी वैल्यू मिल सकती है। बट होता क्या है, जैसे SPLIT होता है, SPLIT होने के दो से तीन महीने तक स्टॉक कंसोलिडेशन में चला जाता है। ज्यादातर हमने ये चीज देखी है कि दो से तीन महीने के बाद SPLIT में ये स्टॉक जो है कंसोलिडेशन में जा सकता है as per history of splits जो हमने देखी है प्रीवियस कंपनीज के अंदर। बट उसके बाद जो राइज आता है वो भी बहुत एक्सपोनेंशियल राइज है। आप चाहे लॉरस लैब का एग्जांपल उठा के देख लीजिए, आप चाहे आइशर मोटर्स का एग्जांपल उठा के देख लीजिए, और ये तो दो कंपनीज मैं आपको बता रहा हूं, जितने भी स्प्लिट्स आए हैं जो प्रोमिनेंट अच्छी कंपनीज के हैं वहां पर आपको ऐसे ही मूव दिखाई देंगे।
एंड JUBILANT FOODWORKS तो बेसिकली कंजम्पशन स्टॉक है, यहां पर तो एक वॉल्यूम ग्रोथ हमें देखने को मिलती है महीने दर महीने, मंथ ऑन मंथ के बेसिस पर, जो रिफ्लेक्ट होती है क्वार्टर्स के रिजल्ट में। तो इसके अंदर शायद आपको दो से तीन महीने का इतना बड़ा कंसोलिडेशन ना दिखाई दे, हो सकता है ये कंसोलिडेशन थोड़ा सा कम हो और उसके बाद में ये स्टॉक वापस से SPLIT होने के बाद में इन लेवल्स को अचीव करे जो बेसिकली अभी यहां पर ये प्राइस दिखाई दे रहा है। तो ऑल ओवर अगर इसकी पूरी आप केमिस्ट्री समझते हैं इस कंपनी के बारे में, इस स्टॉक के बारे में, तो एक साल का टाइम एटलीस्ट आपको देना चाहिए। तो आपके लिए जो टारगेट्स हैं वो काफी बड़े सेट होते हुए दिखाई देंगे। फिलहाल की अगर हम बात करें तो थर्टी एट हंड्रेड रुपीज के स्टॉप लॉस के साथ में मैं समझता हूं अगला TARGET इन लेवल पर आता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि ये लेवल एक्चुअली में रेजिस्टेंस का काम कर रहे हैं। प्रीवियसली बहुत टाइम तक इन्हीं लेवल से रेजिस्टेंस फेस किया था इस स्टॉक ने, I think सितंबर, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर के अंदर। तो ये लेवल्स जो है फोर्टी टू हंड्रेड के, ये एक TARGET की तरीके से आप देख सकते हैं नियर टर्म में। और मुझे ऐसा लगता है कि रिजल्ट आने से पहले ये TARGET आपको अचीव होता हुआ दिखाई दे जाएगा। काफी ज्यादा अब इसके अंदर एक एंथुसियाज्म देखने को मिल सकता है just because of this split news. तो ये ऑल ओवर व्यू है JUBILANT FOODWORKS पे, इस तरीके से आप यहां पर एक ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो I hope ये सारे पॉइंट्स आपको समझ में आ गए होंगे एंड किस तरीके से SPLIT वर्क करता है वो भी चीज आपको समझ में आई होगी। कोई भी सवाल रहे तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिएगा। और फिलहाल देखिए इस वीडियो में इतना ही, एंड मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.